Hello friends, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरह से आप अपने kick and bass को अच्छी तरह से कंट्रोल कर सकते हो और जो आपका लो एंड है वो कंट्रोल्ड रहे, ना कि ज़्यादा ओवर हो, ना कि कम सुनाई दे। कई बार आपको क्या होता है कि बेस वगैरह फ्रीक्वेंसी काफ़ी कम सुनाई देती है, आपके अच्छे तरीके से मिक्स नहीं होता kick and bass. कई बार आपके पास इस तरह का रूम हो जो ट्रीटेड ना हो, वो Home Studio पे आप वर्क कर रहे हो तो उसमें आप क्या कर सकते हो कि अच्छे तरीके से आपका बेस वगैरह सुनाई नहीं देता। कई बार क्या होता है बहुत ही कम सुनाई देता है और आपका मिक्स कैसे होता है, कई बार आप सुनते हो गाड़ी में अच्छा सुनाई दे रहा है और फ़ोन पे अच्छा नहीं सुनाई दे रहा, कहीं अच्छा नहीं सुनाई दे रहा। तो वेल बैलेंस्ड कंट्रोल्ड अपना लो एंड किस तरह से कर सकते हो आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो बातें कम काम ज़्यादा, चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, कोई भी जो आपके पास एट ओ एट है, यहाँ से मैं सबसे पहले kick and bass लूँगा। ये kick लेता हूँ मैं, तो यहाँ पे मैं नॉर्मल से एक पैटर्न बनाता हूँ आपको सीखना सिखाने के लिए, बाकी तो आप प्रैक्टिस करना जैसे जैसे मैं बताता हूँ। इस तरह रख ली और आपका ले लिया eight o eight. Eight o eight हो सकता है आपके पास या फिर बेस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। चलो मान लो मैंने ये लिया। तो पिछली वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप अपना जो एट ओ एट वगैरह फेजिंग इशू से किस तरह से बच सकते हो, तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हो, आई बटन पे आ जाएगी। और अब मैं क्या करूँगा, इस तरह से इसके ऊपर kick and bass इस तरह से रख लूँगा, ठीक है। इस तरह से एक सिंपल सा पैटर्न बनाना बना दिया आपने। आपने क्या करना, अब मैं क्या करूँगा, कंट्रोल एल, इसको भेज दिया मिक्सर पे। अब आपने क्या करना, अगर आपके पास अच्छा रूम ट्रीट नहीं है, जब आपके पास अच्छा रूम, ऑलमोस्ट जितने भी प्रोड्यूसर है Home Studio पे वर्क करते हैं, अच्छा जितना भी आप कर लो अच्छे से अच्छा ट्रीट कर लो रूम, वो वैसे का वैसा होगा, कुछ ना कुछ दिक्कत आती है लो एंड में, कहीं ना कहीं गूंज होती है। वो गूंज kick and bass को किस तरह से आप समझ सकते हो, उसकी जो परसीव लाउडनेस है किस तरह से समझ सकते हो, उसके बारे में आज इस वीडियो में देखो मैं किस तरह आपको बता देता हूँ। तो उसको बच उससे बचने के लिए क्या करना आपने, उसके बचने के लिए होता है एक व्यू मीटर नाम का प्लगइन आता है। तो आपने क्या कर देना, मास्टर में जाके व्यू मीटर प्लगइन ले लेना है। तो व्यू मीटर मैं ले लूँगा मोनो में, इस तरह से व्यू मीटर मैं ले लेता हूँ। तो इसके बाद क्या करना आपने, तो आपने गेन स्टेजिंग बाहर से करनी है इसकी, ठीक है। अगर आप प्रोसेसिंग कर रहे हो, प्रोसेसिंग करने के बाद भी इसकी बाद भी आप गेन स्टेजिंग बाहर से कर सकते हो। स्टार्टिंग में मैं बता देता हूँ आपको किस तरह से आपने बैलेंस करना अपना kick and eight o eight. तो सबसे पहले मैं यहाँ पर kick को सोलो करता हूँ। तो अब हेडरूम जो होता है, हेडरूम पता ही आपको क्या होता है हेडरूम। तो व्यू मीटर में आप हेडरूम पंद्रह रख सकते हो अपने हिसाब से, इसमें नॉर्मल अठारह होता है तो अठारह मैं रखता हूँ, या फिर आप पंद्रह रख सकते हो। पंद्रह या अठारह में से दो में से किसी एक चीज़ को रख सकते हो। तो मैं यहाँ पर अठारह एज it is रखूँगा। अब मैं क्या करूँगा, अपनी kick को माइनस इसमें थ्री के आसपास, नेगेटिव थ्री के आसपास या नेगेटिव टू के आसपास इस kick को मैं यहाँ पर गेन स्टेज करूँगा।
आपको मैं बता दूं जो Kick होती है, Kick और एट ओ एट होता है, उसकी परसीव्ड परसीव लाउडनेस होती है ना जो काफ़ी ज़्यादा होती है हमारे बाकी चीज़ों से, क्योंकि आपको पता है इसकी वेव फॉर्म किस तरह से होती है, परसीव लाउडनेस काफ़ी होती है एट ओ एट की। देखो कितना हार्ड हिटिंग ये साउंड कर रहा है। तो इसलिए हमारे को इसको जब हमारे पास अच्छे तरीके से ट्रीटेड नहीं है रूम तो वहाँ पर ये दिक्कत कर सकता है, क्योंकि अगर आप इसको बहुत ही कम आप रखोगे, बैलेंस करोगे तो गेन स्टेजिंग करोगे तो काफ़ी कम सुनाई देगा। अगर ज़्यादा करोगे, कहीं आपके पास गूंज होती है कमरे में, वो थोड़ा भी बहुत ज़्यादा सुनाई देता है। यहाँ पर आपको <coughs> सॉरी, यहाँ आपके पास दिक्कत आ सकती है। तो इस तरह से आप सबसे पहले क्या करूँगा मैं, इस Kick को मैं यहाँ से पहले गेन स्टेज करूँगा, इसका इसको तीन के आसपास रखने की कोशिश करूँगा। आप ज़ीरो पे भी रख सकते हो इसको, दोनों में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हो। ज़ीरो पे कौन सा रखना आपने, एट ओ एट रखना या Kick रखनी है, ठीक है। इतना रखना है आपने दोनों को इस तरह से गेन स्टेज करना है, कंट्रोल्ड करना है, ताकि वो दोनों चीज़ें ज़ीरो तक ही हिट हो, दोनों साथ में प्ले हो। तो चलो जैसे मैंने मान लो यहाँ से प्रोसेसिंग नॉर्मलाइज वगैरह कर दिया, थोड़ा बूस्ट कर दिया। अगर आप अंदर इसकी प्रोसेसिंग भी करोगे, यहाँ पर प्रोसेसिंग कर दिया आपने EQ वगैरह लेने के बाद भी आप यहाँ जाके इसकी थोड़ी बहुत गेन स्टेजिंग करना, ताकि ये ज़ीरो से ऊपर ना जाए जितना आपने पहले रखा था, इतना रख लिया, ठीक है। तो अब क्या करूँगा मैं, एट ओ एट को ऑन करूँगा। अब इसको मैं ज़ीरो पे रखने की कोशिश करूँगा या माइनस थ्री या ज़ीरो पे रखने की कोशिश करूँगा, ठीक है। इतना रखा मैंने। अब दोनों को सुनूंगा मैं कितना हमारे पास व्यू मीटर में आपने यहाँ पर रेड है तो मतलब रेड की ओर नहीं जाना, जो आप यहाँ पर हेडरूम सेट करोगे तो यहाँ पर रेड की ओर नहीं जाना है, बस ज़ीरो से नीचे नीचे रखने की कोशिश करना है, क्योंकि लो एंड अपना कंट्रोल्ड होना चाहिए, क्योंकि हमारे कान अभी हम बिगनर से सीख ही रहे हैं सब। तो इस तरह से आप व्यू मीटर की मदद से इसको कंट्रोल्ड कर सकते हो अपना लो एंड अच्छी तरीके से, ताकि वो सही से सुनाई दे आपके कार में भी, आपके जो स्पीकर में सही से सुनाई दे, ना कि ओवर पावर हो, ना कि बहुत कम हो, ठीक है। तो इस तरह से देखो दोनों को मैंने इस तरह से बैलेंस्ड कर दिया, कंट्रोल्ड कर दिया दोनों चीज़ों को, क्योंकि मेरे पास, मैं इसी की मदद लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास अगर मैं Home Studio में वर्क कर रहा होता हूँ, क्योंकि मेरे पास अच्छा ट्रीटेड रूम नहीं है, तो इस चक्कर में मेरा क्या होता है कि अच्छे से कंट्रोल नहीं होता अपना लो एंड। कई बार काफ़ी मैं मिक्स में काफ़ी कम सुनाई देता है अपना kick and eight o eight, कई बार काफ़ी ज़्यादा सुनाई देता है, ज़रूरत से भी ज़्यादा, ठीक है। और इसके बाद क्या करना आपने, <coughs> अरे खांसी बहुत आ रही है, अगर आप एट ओ एट में अगर प्रोसेसिंग वगैरह करो, अंदर डिस्टॉर्शन वगैरह लो या फिर कुछ और लो अंदर प्रोसेसिंग करने के बाद भी आपने यहाँ पर एंड में चेक करना है इसको, तो देखो यहाँ पर और बूस्ट हो गया। तो अब क्या करूँगा मैं, वापस यहीं पे जाके इसको दोबारा मिक्स करूँगा। अगर आपने mixing करने के बाद भी यहाँ पर चेक करना है लो एंड, ये दोनों प्ले इस तरह से होनी चाहिए था कि ज़ीरो के आसपास, दोनों में से किसी भी चीज़ को आप ज़ीरो तक रख सकते हो। जैसे मैंने Kick नेगेटिव थ्री पे रखी थी, अब मैं एट एट ज़ीरो दोनों को प्ले करूँगा तो ज़ीरो तक इसकी, ज़ीरो से ऊपर नहीं जाना चाहिए, ज़ीरो तक इसका कंट्रोल होना चाहिए दोनों चीज़ का। तो इस तरह से देखो दोनों अब अप, अपना kick and eight eight अच्छी तरह से कंट्रोल्ड हो चुका है। तो यहाँ पर देखो अगर बाकी चीज़ें अब यहाँ पर अपने हिसाब से आप मिक्स कर सकते हो, जो स्नेयर वगैरह है बाकी कानों को सुन सुन के आप स्नेयर वगैरह अपनी मिक्स कर सकते हो, ठीक है। लो एंड वाली ट्रिक है ये, और इस तरह से आप इसको अच्छी तरीके से यहाँ पर मिक्स कर सकते हो। बाकी चीज़ आप कान से सुन के अपनी मिक्स कर सकते हो, अपनी हाई एंड वगैरह जो भी है बाकी कान से सुन सुन के। बाकी mixing मोनो भी मैंने आपको बता रखा है। अब इस चीज़ को आप कहीं भी सुनोगे इसके बाद, अगर आप अपने कार में, फ़ोन में, फ़ोन में तो चलो कहाँ ये हाई एंड सुनाई देता है अपना जो एट ओ एट का डिस्टॉर्शन अगर आपने रखा है। अगर आप कार में प्ले करोगे, आप स्पीकर में कहीं भी प्ले करोगे तो दोनों अच्छी तरह से बैलेंस आपके पास मिलेंगे। तो I hope आपको समझ आ गया होगा किस तरह से आप लो एंड कंट्रोल कर सकते हो व्यू मीटर की मदद से, सॉरी व्यू मीटर की मदद से किस तरह से आप लो एंड कंट्रोल कर सकते हो।
आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इस तरह की आपको ये वीडियो लगी वो कमेंट डाउन जरूर करना, उससे मेरे को मोटिवेशन मिलती है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट हैक के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून।